गुड मॉर्निंग, आप देख रहे हैं Morning Star और मैं हूं आपकी होस्ट asterkhalidmnaz। और आज हम खुदा के कलाम मुक़द्दस में से सीखेंगे, जैसे खुदा के कलाम में लिखा हुआ है कि तेरे कलाम की तशरीह जो है वो नूर बख्शती है और तेरी बातें जो हैं वो हमारे कदमों के लिए चिराग और हमारे राह के लिए रोशनी है, जो हमें हर सुबह नई ज़िंदगी देता है ताकि हम उसके कलाम को सीख सकें और उसके नाम को इज़्ज़त और जलाल दे सकें। आज हमारे साथ खुदा के खादिम पास्टर आसिफ हारून कलाम की खिदमत सर अंजाम देंगे। और पास्टर आसिफ हारून ना सिर्फ अज़ीम खुदा के परस्तार हैं बल्कि खुदा के खादिम भी हैं। हम इन्हें खुश आमदीद कहते हैं आज के Morning Star प्रोग्राम में। आज हम अपनी रहनुमाई के लिए खुदा के कलाम मुक़द्दस में से पढ़ेंगे मत्ती की अंजील, उसका पच्चीसवां बाब और ग्यारहवीं आयत मुक़द्दसा पर हम गौर करेंगे। फिर वो बाकी कंवारियाँ भी आईं और कहने लगीं, ए खुदावंद, ए खुदावंद, हमारे लिए दरवाज़ा खोल दे। उसने जवाब में कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि मैं तुमको नहीं जानता। अभी आ, हम दूसरा रेफरेंस भी हम इसके साथ ही देखेंगे खुदा के कलाम मुक़द्दस में से। मेरे साथ निकाले मुकाशफ़ा की किताब, उसका तीसरा बाब और उसकी बीसवीं आयत मुक़द्दसा को हम देखेंगे। खुदा के कलाम में लिखा है, देख मैं दरवाज़ा पर खड़ा हुआ खटखटाता हूँ, अगर कोई मेरी आवाज़ सुनकर दरवाज़ा खोलेगा तो मैं उसके पास अंदर जाकर उसके साथ खाना खाऊंगा और वो मेरे साथ। आइए अपने सर को झुकाएं, हम अपनी रहनुमाई के लिए खुदा के कलाम मुक़द्दस को सीखने के लिए खुदा से तौफीक मांगें। खुदा हमें फ़ज़ल बख्शे कि हम उसके कलाम को ना सिर्फ सुनने वाले बने बल्कि इस पर अमल करने वाले बने। अपनी आंखों को बंद करें। हालेलुया, प्रेज़ गॉड। जिंदा कुदूस खुदावंद, हम सुबह तेरी हुजूरी में आए हैं ताकि तेरे नाम को जलाल दें। आज सुबह तू हमारी मदद करना, रहनुमाई करना और तेरा बंदा जब कलाम को बयान करे और खुदावंद तो अपने बंदा को ज़ोर बख्शना, कुव्वत बख्शना, ताकत बख्शना ताकि तेरा नाम बढ़ता चला जाए। मसीह यीशु के कादर पाक और जलाली नाम से मांगते हैं, आमीन। जी आसिफ भाई।
जी थैंक यू बाजी। Good morning and good morning to all of you. तारुफ़ करवा रही थी बाजी के खुदा के अज़ीम परस्तार, तो आ, हमें इस बात की खुशी होती है कि हम अज़ीम खुदा के परस्तार हैं और अज़ीम खुदा की इबादत करने वाले और उसके सताइश करने वाले लोग हैं।
बिल्कुल बिल्कुल
और आज सुबह जो दो रेफरेंसेस खुदा की खादिमा ने कलाम खुदा में से पढ़े हैं, वो दोनों रेफरेंसेस जब हम उनको देखते हैं तो दोनों आयात में एक बड़ा ही चौंका देने वाला तजाद मौजूद है। एक रेफरेंस में हम देखते हैं कि इंसान खुदा से इजाज़त मांग रहा है खुदा की बादशाही में दाखिल होने के लिए, जबकि दूसरे रेफरेंस में हम देखते हैं कि खुदा खुद इंसान से इजाज़त मांग रहा है उसके दिल में आने के लिए।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल।
तो ये एक चौंका देने वाला तजाद नज़र आ रहा है हमें कि ऐसा क्यों है कि एक जगह इंसान इजाज़त मांग रहा है और खुदा कह रहा है कि अब दरवाज़ा बंद हो गया, मैं तुझे कभी नहीं जानता और मेरी तुमसे कभी वाकफियत नहीं थी, इसलिए मेरे पास से चले जाओ।
हाँ, बिल्कुल। बिल्कुल।
और दूसरे रेफरेंस में खुदा आप इंसान के दिल के दरवाजे पर खड़ा दस्तक दे रहा है, खटखटा रहा है कि मेरे लिए दरवाज़ा खोला जाए और मैं इंसान के साथ रिफाकत कर सकूं।
पकड़ हाँ, बिल्कुल, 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 बिल्कुल।
अब इन दोनों रेफरेंसेस को जब हम देखते हैं तो यहां पर एक का ताल्लुक जो है वो वक्त के साथ है और दूसरे का ताल्लुक जो है वो अब्दियत की सुबह के साथ है।
हम्म। हम्म, हाँ।
अब वक्त के साथ कैसे है कि आज के इंसान को वक्त दिया गया है।
हम्म।
अगर हम ज़बूर की किताब का मुताला करें तो वहां पर लिखा है कि अगर मुझे यकीन ना होता कि जिंदों की ज़मीन पर खुदा के एहसान को देखूंगा तो मुझे गाश आ जाता। ये दाऊद कह रहा है।
हम्म, हम्म।
अब खुदा के बंदा दाऊद इस बात को गनीमत जानते हैं कि खुदा ने जो ज़िंदगी हमें दे रखी है वो खुदा की तरफ से एक एहसान है हम पर, एक तरस है उसका, रहम है उसका, और उस रहम की बदौलत हम रूए ज़मीन पर ज़िंदा और जावेद और ज़िंदगी गुजार रहे हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल।
अब वो ज़िंदगी जो हमें मिली है, वो वक्त जो हमें मिला है, यकीनन हमें उसको ज़ाया नहीं करना बल्कि उसको खुदा के हुजूर में गुजारना है।
बिल्कुल, क्योंकि खुदा हमें हर रोज़ ज़िंदगी देता है, इसीलिए देता है ताकि हम उसके नाम को जलाल दें।
यस, एग्जैक्टली। मुझे याद है खुदा के बहुत बड़े खादिम वो कहने लगे कि हर वो लम्हा, यानी मेरी ज़िंदगी का हर वो लम्हा जो खुदा की हुजूरी से परे गुजरे, खुदा की हुजूरी से आउट गुजरे, वो मैं अपने लिए गुनाह समझता हूं।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म, वाह।
मतलब इस कदर हमें कॉन्शियस होना चाहिए इस वक्त के लिए जो हमें खुदा की तरफ से मुयस्सर है, ताकि हम उस घड़ी को, उस वक्त को किसी भी तौर पर ज़ाया ना कर सकें और उसमें खुदा के मुतलाशी रहें।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल।
जैसा कि यसाया की किताब में लिखा है कि जब तुम पूरे दिल से मेरे तालिब होगे तो मुझे पालोगे।
बिल्कुल। और अ, मैं सीख रही थी एक दफ़ा खुदा के खादम ने एग्जाम्पल दी थी कि एक बाप था, वो अपनी बेटी को हर रोज़ कहता था कि तौबा करो और बपतिस्मा लो।
हम्म।
तो वो हमेशा कहती कि नहीं पापा जी आज नहीं कल करूँगी।
यस।
वो डॉक्टर बन रही थी, मेरे पास टाइम नहीं है, मैं लेट हो रही हूँ, इवन नाश्ता भी भागते भागते उसने करना।
जी।
तो मगर ये कि एक दिन क्या हुआ, उसके पापा ने फिर उसे कहा कि बेटा टाइम कम है, अपना जो है वक्त खुदा को दो, आप तौबा करो, बपतिस्मा लो।
जी।
तो उसने कहा पापा जी मैं अ, कल आके ये करूँगी। तो मगर ये कि खुदा ने फिर उसको मौका नहीं दिया दोबारा, और उसका रोड एक्सीडेंट हुआ और फिर उसका बिल्कुल, और उसने खुदा को कबूल ना किया।
हम्म। वो अपनी जान से हाथ धो बैठी। बिल्कुल ऐसे ही है। और आज भी आ, मेरा ख्याल है कि इतना ज़्यादा सोशल डिस्टेंस आ चुका है लोगों की ज़िंदगियों में, मतलब ख़ानदानी डिस्टेंस इतना आ चुका है कि इवन मियाँ बीवी एक दूसरे के साथ बैठे होते हैं और वो एक दूसरे से बात नहीं कर रहे होते, बल्कि वो अपने अपने फ़ोन पर बिजी होते हैं, है ना?
हाँ। हम्म। बिल्कुल। <laughs> बिल्कुल ऐसे <laughs> बिल्कुल।
या आ, बच्चे पास बैठे हैं तो बच्चों के साथ वक्त नहीं गुजर रहा, बच्चों को टाइम नहीं दिया जा रहा। अब हर बंदा अपनी अपनी आ, वो आ, सरगर्मी में इस कदर मसरूफ़ अमल है कि उसको इस बात का ख्याल ही नहीं है कि हम किस ओर जा रहे हैं, किस तरफ जा रहे हैं और हमें किस पर्पज़ के लिए खुदा ने बनाया।
एक्टिविटीज़ हैं, बिल्कुल बिल्कुल। हम्म बिल्कुल बिल्कुल।
जब हम यशायाह की किताब पढ़ते हैं तो वहाँ पर वाज़े तौर पे लिखा है, मैंने लोगों को इसलिए बनाया कि मेरी हमद करें, और हमद करने की बजाय आज लोग अपनी अपनी सरगर्मियों में मुलव्वस हैं।
हम्म, बिल्कुल ऐसे ही है। बिल्कुल। और अगर हम पहली किताब जेनेसिस को, पैदाइश को देखें तो उसमें भी लिखा हुआ है कि खुदा शाम के वक्त वो आदम और हवा से मिलने के लिए आया करता।
जी। यस
तो यही तो रफ़ाकत खुदा हमसे चाहता है कि हम जब खुदा शाम के वक्त में मिलने के लिए आता था तो वो खुदा के साथ बातचीत करते होंगे, दुआ में ठहरते होंगे, बात गुफ्तगू करते होंगे।
यस यस बिल्कुल।
तो वो टाइम देखिए वहाँ पे भी हम देखते हैं।
एग्जैक्टली। अब एक चीज़ जो मैं यहाँ पे अपने नाजरीन के गोश गुजार भी करना चाहूँगा, वो ये है कि जब शौहर घर पे आता है शाम को, मतलब ड्यूटी पे जाता है, काम काज करता है, बिजनेस करता है, शाम को घर लौटता है तो बीवी उससे पूछती है आज क्या क्या किया।
हम्म। हम्म बिल्कुल।
शौहर बीवी से पूछता है कि आज तुम्हारा दिन कैसा गुजरा। फिर वो बच्चों से रिपोर्ट लेते हैं कि तुमने आज सारा दिन बच्चों क्या किया, है ना।
बिल्कुल ऐसे ही है। हाँ, ऐसे ही ऐसे ही है, बिल्कुल।
तो जो बात आप कर रही थी कि आदम और हवा के साथ खुदा वक्त गुजारता था, तो खुदा भी दर हकीकत उनसे रिपोर्ट लेने के लिए आता था कि मेरे बच्चों आज क्या क्या किया है, ठीक, किधर बिजी रहे थे।
हम्म। <laughs> आपने क्या किया, बिल्कुल ऐसे ही है। हाँ।
और वो खुदा को रिपोर्ट देते होंगे, वो खुदा को बताते होंगे कि खुदावंद हमने बागबानी की है, हमने दरख्तों का ख्याल रखा, पौधों का ख्याल रखा, जानवरों का ख्याल रखा, हर चीज़ को हम देखते रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये सारी चीज़ें, मतलब खुदा चाहता है कि इंसान उस काम को पूरी दीदा दलेरी और दयानतदारी के साथ करे जो खुदा ने उसके सुपुर्द किया है, और वक्त को ज़ाया नहीं करना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल ऐसे पुर्द किया, बिल्कुल। पास्टर आसिफ, मैं पैदाइश की किताब मैंने रीडिंग शुरू की हुई है, मैं चाहती हूँ कि पूरे साल में मैं इसको कंप्लीट करूँ।
हम्म
तो मैं वहाँ पे पढ़ रही थी कि खुदा ने जब नैयर बनाए हैं तो नैयर जो है सूरज और चांद को कहा कि ये रात और दिन पर ये हुकूमत करेंगे।
हुकूमत करेंगे जी।
और जब इंसान को बनाया तो फिर खुदा ने कहा कि तमाम चीज़ों पर ये हुकूमत करेगा, जितनी जानदार चीज़ें हैं, अशरफ और मखलूक़ात।
वाह, अशरफुल मखलूकात बनाया। यस।
मगर ये कि जब उन्होंने गुनाह किया, खुदा ने जब ज़मीन पर नज़र की और नूह के ज़माना में हम देखते हैं कि खुदा ने तमाम जो है तमाम चरिंद परिंद को, हर चीज़ को उन्होंने हलाक, तूफ़ान से हलाक वो हुए।
हम्म
और वहाँ पे भी खुदा ने फिर प्रॉमिस किया था कि मैं दोबारा ऐसे नहीं करूँगा।
जी।
और उस वक्त भी फिर खुदा ने ये बरकत दी थी कि तुम इन तमाम चीज़ों पर जो ज़मीन पर रेंगते हैं, तमाम जानदार जो हैं, जो मैं कुछ मैंने बनाया उस पर हुकूमत करो।
जी।
ये सेकंड टाइम खुदा ने कहा।
एग्जैक्टली। उस डिस्ट्रक्शन के बाद फिर से खुदा ने इंसान को वक्त देना मुनासिब जाना कि इंसान को टाइम दिया जाए ताकि वो उस वक्त का सही यूटिलाइज कर सके, उसको सही इस्तेमाल कर सके।
बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही है। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे।
अब जब हम मुकाशफा की किताब की तीसरे बाब की बीसवीं आयत की तरफ बढ़ते हैं तो वहां पर लिखा है, यीशु मसीह ने फरमाया, मैं देख मैं दिल के दरवाजे पर खड़ा हुआ खटखटाता हूं, अगर कोई मेरी आवाज़ सुनकर दरवाज़ा खोलेगा तो मैं उसके पास अंदर जाकर उसके साथ खाना खाऊंगा और वो मेरे साथ।
हम्म।
अब ये जो स्पेसिफिकली ये कलाम था, ये लोदीकिया की कलीसिया को लिखा गया और लिखा है लोदीकिया की कलीसिया के फरिश्ते को, फरिश्ता पासबान को कहा गया।
हम्म। हम्म।
तो पासबान से मुखातिब होकर यह बात कही गई कि मैं दिल के दरवाजे पर खटखटाता हूं।
हम्म। हम्म।
और फिर इस कलीसिया में चूंकि दो गुनाह जो थे वो बड़े ही कॉमन थे। नंबर एक, इनका सबसे बड़ा गुनाह यह था, खुदा कहता है तू ना गर्म है ना सर्द है बल्कि नीम गर्म है।
नीम गरम है।
और नीम गर्मी की हालत खुदा को बिल्कुल पसंद नहीं है। हमने बहुत सारे लोगों को देखा है, वो कभी तो बहुत सरगर्म होते हैं और कभी बरगश्ता हो जाते हैं।
हम्म, बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही है।
ठीक, उनके हाथ में सिगरेट होता है, कभी वो शराब पीना शुरू कर देते हैं, कभी वो गालियां बकना शुरू कर देते हैं, कभी वो ऐसे लोगों के साथ उठना बैठना शुरू कर देते हैं जो जिस्मानी है, जो खुदा से दूर है। तो ऐसी हालत खुदा को पसंद नहीं है।
जो सबसे ज़्यादा जो चीज़ मैं देख रही हूँ लोगों में आसिफ भाई, वो लोग झूठ बोलने से बिल्कुल भी अवॉइड नहीं करते।
जी, बाज नहीं आते। यस
और मैं देखती हूँ कि वो इतनी दी, दीदा दलेरी के साथ झूठ बोल रहे होते हैं और बिल्कुल वो खुदा को भूल जाते हैं कि एक हस्ती ऐसी भी है जो हमें देख रही है, तो बड़ी वो दलेरी के साथ झूठ बोलते हैं।
यस। अब पंद्रहवीं आयत में खुदा का ये सबसे पहला गिला है कि तू ना गर्म है ना सर्द है बल्कि नीम गर्म है, और खुदा कहता है मैं तुझे अपने मुंह से निकाल फेंकने को।
हम्म। हम्म, बिल्कुल।
इसके बाद जो दूसरा बड़ा गुनाह था इस कलीसिया का, वो था बेजा फख्र। और एरोगेंस किसी शख्स की भी जिंदगी में आ जाए वो उसको तबाह करके रख देता है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है। हम्म।
ठीक, और ज़बूर नवीस भी कहता है, हम गाते हैं पंजाबी में कि घुमंडियां कोल ओ ना जांदा ना झूठियां नाल रखदा यारी। सो खुदा ऐसे लोगों को नापसंद करता है जो किसी भी बात को लेकर फख्र करते हैं।
रखदा यारी। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल, हमें किसी चीज़ पे फ़ख्र नहीं करना चाहिए, क्योंकि खुदा के कलाम में भी लिखा, ज़बूर नवीस लिखते हैं कि खुदा दूर ही से मगरूर को देख लेता है।
ठीक, यस, देख लेता है। और फिर इवन पौलुस इस बात का इजहार करते हैं और वो कहते हैं कि मैं मां सिवा यीशु मसीह की सलीब के और किसी बात पर फख्र नहीं करता।
हम्म। आमेन, आमेन, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
ठीक, बहुत पढ़े लिखे थे पौलुस रसूल, पीएचडी थे अपने ज़माने में, और फिर बहुत सारी ज़ुबानें बोल बोलते थे वो, अबूर था उन्हें बहुत सारी ज़ुबानों पर और बहुत सारी तहरीरें उन्होंने लिखी, लेकिन इसके बावजूद वो किसी बात पर फ़ख्र करना मुनासिब नहीं जान रहे।
हम्म। बिल्कुल। और क्रिसमस के डेज़ में हम सीखते हैं कि खुदावंद यसू मसीह की पैदाइश जो है वो चरनी में पैदा हुए, मगर जो सबसे बड़ा मंसूबा था वो था ही निजात का, कि हम निजात पाएँ, हम रिहाई पाएँ और हम छुटकारा पाएँ।
यस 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 और Jesus he was the humble teacher, और वो इतना हम्बल टीचर कि वो दूसरों को कहता है कि मेरे पास आओ, मैं तुम्हें सिखाऊंगा, मेरा जुआ अपने ऊपर ले लो, वो मुलायम है, है ना।
बिल्कुल। बिल्कुल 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 ऐसे ही है। बिल्कुल ऐसे ही है, हाँ जी।
और हमें हम जितने हम्बल होते चले जाएंगे उतनी ही खुदा हमें सरफराजी देता है।
बिल्कुल। और मैं आम ज़िंदगी में भी देखूँ ना, मैं देखती हूँ कि कभी-कभी खुदा ने ऐसे लोगों को बरकत दी होती है और वो फाइनेंशियली भी और बड़े स्ट्रांग होते हैं, जो बिल्कुल चिट्टे अनपढ़ जिसे कहते हैं, जैसे वो होते हैं, मगर खुदा ने उनको ब्लेस किया होता है।
जी। हम्म
एक्चुअली उनकी ब्लेसिंग का तल्लुक उनकी एजुकेशन के साथ नहीं, उनकी जो ब्लेसिंग का तल्लुक है वो उनकी हम्बलनेस के साथ है, क्योंकि वो हम्बल होते हैं।
यस, हम्बल नहीं होते। हम्म
हाँ जी बिल्कुल, वो हम्बल होते हैं और वो लोग जो हम्बल नहीं होते हैं फिर वो पीछे रह जाते हैं।
बिल्कुल। यस,
एजुकेशन जो है वो भी बहुत ज़रूरी है, मगर ये कि हमारा खुदा की हजूरी में हम्बल रहना, खुदा हमें खुदा के साथ साथ चलना है और हम्बल बनकर चलना है ताकि खुदा का नाम बढ़ता चला जाए, खुदा हमें सरफराज करता चला जाए।
हम्बल रहना बहुत ज़रूरी है। यस, और जब हम आ, मतलब फ़ख्र करते हैं या शेखी मारते हैं तो फिर खुदा ने जैसे इस कलीसिया को आईना दिखाया, ऐसे ही हमें भी आईना दिखाता है।
और बिल्कुल। हम्म। हम्म।
यहाँ पर सत्तरवीं आयत में लिखा है, और चौके तू कहता है कि मैं दौलतमंद हूँ और मालदार बन गया हूँ और किसी चीज़ का मोहताज नहीं, और ये नहीं जानता कि तू कमबख्त और ख्वार और गरीब और अंधा और नंगा है।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। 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 बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही है।
सो हमारी आजिज़ी में ही हमारी बरकत छुपी हुई है।
बिल्कुल ऐसे ही है।
और जो जैसे जैसे हम अपने आप को हम्बल करते चले जाते हैं, वैसे वैसे खुदा की हुजूरी हम पर ठहरती है और उसकी तरफ से जो बरक़ात हमारे लिए जारी होती हैं वो बढ़ती चली जाती हैं।
बिल्कुल। जी अ, अभी क्योंकि बहुत खूबसूरत बातें हो रही हैं, बड़ी अच्छी बातें हो रही हैं, हमारी ज़िंदगी के मुतल्लिक हैं, तो हमें खुदा के कलाम पर गौर करना है और उसके साथ चलना है। और कहीं मत जाइएगा, मिलते हैं ब्रेक के बाद। Welcome back, आप देख रहे हैं Morning Star और हम बात कर रहे थे खुदा के कलाम मुक़द्दस में से कि हमें हम्बल बनकर खुदा की हज़ूरी में ज़िंदगी को गुजारना है और जो इंसान हम्बल बन के ज़िंदगी को गुजारता है खुदा फिर उसे सरफराज करता है। जी आसिफ भाई, अगला रेफरेंस कौन सा आप पढ़ना चाहते हैं?
जी, मैं इसी बात को थोड़ा कंटिन्यू करूंगा कि चूँकि इस कलीसिया में गुनाह मौजूद था, लेकिन इसके बावजूद खुदा इस कलीसिया को वक्त दे रहा है और खुदा की मोहब्बत की ये वाज़ेह अलामत है, वाज़ेह निशानी है कि खुदा जिस शख्स से मोहब्बत करता है उसको टाइम देता है, उसको मौका देता है, उसको चांस देता है ताकि वो अपने आप को सुधार ले।
ओके। हम्म हम्म। हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल ऐसी है। हम्म। हम्म हम्म।
तो यहाँ पर खुदा ने इस कलीसिया को मौका दिया और जब हम देखते हैं उन्नीसवीं आयत तो यहाँ पर लिखा है, मैं जिन जिन को अजीज़ रखता हूँ उन सबको मलामत और तंबीह करता हूँ, बस सरगर्म हो और तौबा करो।
हम्म। तौबा कर कर।
ये खुदा की तलकीन है इस कलीसिया के लिए। खुदा चाहता है कि ये कलीसिया ना सिर्फ तौबा करे बल्कि सरगर्म भी हो जाए।
हम्म। हम्म।
अब होता ये है कि जब कोई गुनहगार तौबा कर लेता है या कोई बरगश्ता शख्स फिर से खुदा की तरफ आता है तो वो पहले जैसा नहीं रहता।
सरगर्म हो जाए बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल।
यानी वो इंथ्यूजियाज्म, वो उसके अंदर जज्बात, वो एहसासात जो शायद पहली मोहब्बत में उसके अंदर होते हैं, गुनाह में गिरने के बाद जब वो दोबारा खुदा की तरफ आता है तो वो जोश, वो जज्बात ठंडे पड़ जाते हैं और फिर शायद वो एक रूटीन की ज़िंदगी खुदा के हुज़ूर गुजारना शुरू करता है और फिर उसे एक खदशा लाहक होता है कि कहीं मैं दोबारा गुनाह में ना गिर जाऊं, और उन खदशात में चलता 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 कहीं ना कहीं वो फिर गुनाह की जद में आ जाता है।
हम्म। हम्म।
अब ऐसा क्यों होता है?
बिल्कुल। हम्म।
ऐसा उस वक्त होता है जब हम खुदा का हाथ पकड़कर चल रहे होते हैं।
हम्म।
एक बच्चा था और उसने अपने बाप के साथ फेस्टिवल में जाने के लिए आ, मतलब अपने बाप से पूछा कि मुझे फेस्टिवल में लेकर जाओ, और बाप उसको फेस्टिवल में ले गया और उस फेस्टिवल में बहुत चूँकि वो क्राउडेड था, फेस्टिवल बहुत हजूम था, तो वो बच्चा कहीं खो गया और बहुत देर उसका बाप उसको ढूंढता रहा, आंसू बहाता रहा, और जब उसका बेटा उसको मिल गया तो उसने उसे गले लगाया और गले लगाकर कहने लगा, मेरे बेटे तू कहाँ खो गया था?
हम्म। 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 हम्म।
उसने कहा, बाप मैंने तेरा हाथ पकड़ा था और इस सारे हजूम में मैं कहीं ना कहीं गुम हो गया, अब मैं चाहता हूं कि तू मेरा हाथ पकड़ ले ताकि मैं कहीं गुम ना हो जाऊं।
हम्म। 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 वाह वाह <laughs> ग्रेट।
तो यूहन्ना की इंजील के जब 28वें बाब की 10वीं आयत को पढ़ते हैं तो वहां पर यीशु मसीह ने फरमाया कि मेरी भेड़ें मेरे हाथ में है और कोई उन्हें मुझसे छीन नहीं सकता।
हम्म। हम्म। आमेन आमेन।
सो आज ज़रूरत है कि हम अपने आप को खुदावंद के हाथ में दे दें, और जब खुदावंद के हाथ में दे देंगे तो फिर हमारी सरगर्मी कायम रहेगी, हमारे उसके लिए जज्बात और एहसासात वही रहेंगे और हम सरगर्मी के साथ उसकी इबादत भी करेंगे और उसकी खिदमत भी करेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल। आमेन। Praise God. आमेन। खुदा के वादे जो हैं वो बहुत अजीम हैं और सच्चे हैं और बरहक हैं, और खुद हमें खुदा के वादों पर भरोसा करना है, यकीन रखना है, क्योंकि खुदा हमें कभी भी अकेला नहीं छोड़ता, बल्कि वो हमेशा हमारे साथ रहता है।
यस।
जी आसिफ भाई।
जी, अब एक सच्चाई ये है कि इंसान का दिल फितरी तौर पर खुदावंद के लिए बंद हो गया है और इसके पीछे चार मुहर्रकात हैं जिनकी वजह से इंसान का दिल उसके लिए बंद हो गया है।
हम्म
वो खुदा होते हुए दरवाज़ा खटखटा रहा है। अब खुदा को क्या ज़रूरत है कि वो इंसान से इजाज़त मांगे?
हम्म हम्म
इंसान तो खुद उसकी तख्लीक है, उसकी मखलूक है और वो खालिक है।
हम्म
खालिक इंसान से इजाज़त ले रहा है, इसके पीछे वजह क्या है? वजह यह है कि खालिक ने खुद ही इंसान को फ्री एजेंसी दी हुई है, आज़ाद मर्जी दी हुई है। और खुदा ऐसा खुदा है जो अपने कानून पर, अपने असूलों पर कायम रहता है, अपने प्रिंसिपल्स को तोड़ता नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल। और मुझे वाइज का आखिरी चैप्टर मुझे बहुत पसंद है, जिसमें वो लिखा हुआ है खुदा के कलाम मुक़द्दस में कि अब सब कुछ सुनाया गया। हासिल कलाम ये है कि तू अपने खुदा से डर और उसके हुक्मों को मान, क्योंकि इंसान का फ़र्ज़ कुली यही है।
हासिल कलाम यह है, हाँ जी, क्योंकि इंसान का फ़र्ज़ है एग्जैक्टली यस, एग्जैक्टली यस,
हाँ जी। तो फिर आगे लिखा हुआ है कि क्योंकि तुझे हर भली और बुरी चीज़ के साथ अदालत में लाया जाना ज़रूर है।
यस
यानी कि हमें ये याद रखना है, हम अच्छे काम करते हैं या बुरे काम करते हैं, या अच्छी सोच रखते हैं या बुरी सोच रखते हैं, हमें खुदा की हुजूरी में आना ही आना है।
जी बिल्कुल यस। अब यीशु मसीह इंसान से इजाज़त ले रहे हैं कि वो दिल का दरवाज़ा खोले, लेकिन दिल का दरवाज़ा खुल क्यों नहीं रहा?
हम्म हम्म जी
वजह क्या है? चार वजूहात हैं इसकी। नंबर एक, होशिया की किताब चौथा बाब और उसकी छठी आयत को जब हम पढ़ते हैं तो वहां पर पहला रीजन मौजूद है।
जी
होशिया की किताब चौथा बाब और उसकी छठी आयत।
जी। खुदा के कलाम में लिखा हुआ है, मेरे लोग अदम मार्फत से हलाक हुए, चूँकि तूने मार्फत को रद्द किया, इसलिए मैं भी तुझको रद्द करूँगा।
अब सबसे बड़ा प्रॉब्लम आज इंसान का ये है कि इंसान मार्फत से, यानी खुदा के इल्म से, खुदा के कलाम को रद्द करता है, तवज्जो नहीं देता, और ये इग्नोरेंस है, ये इग्नोरेंस है, इग्नोर करते हैं।
हम्म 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 इग्नोर करते हैं। हम्म बिल्कुल।
अगर कोई शख्स सुबह ड्यूटी पर जा रहा है तो वो बिल्कुल जसारत नहीं करेगा कि मैं टाइम नहीं है, कैसे बाइबल पढ़ेंगे।
हम्म हम्म
हाँ, अगर किसी को बाइबल पढ़ने का मौका मिल गया तो हम देखते हैं बहुत सारे लोग आंखें बंद करके यूं बाइबल को खोलते हैं और ये समझते हैं कि जहां से निकल आया वहां से निकल। तो मैं मैं ये कहता हूं कि अगर कोई शख्स इस तरह से बाइबल मुकद्दस का इस्तेमाल करता है और वहां पर तवारीख की किताब आ जाए और किसी का नस्बनामा आ जाए तो फिर क्या करेंगे,
आज हमारी रहनुमाई के लिए यही है। <laughs> बिल्कुल सोचने की बात है।
है ना? सो हमें यस, हमें हमेशा खुदावंद के लिए वक्त निकालना।
<laughs>
अगर आप ये समझते हैं कि आपके पास सुबह टाइम नहीं है बाइबल मुकद्दस पढ़ने का, तो आप आधा घंटा पहले उठ जाएं और उठकर आप खुदा के हुज़ूर दुआ करें और खुदावंद से कहें कि खुदावंद आज सुबह जो कलाम तू मेरे लिए रखता है, क्योंकि जो हम दुआ करते हैं, यीशु मसीह ने सिखाई दुआए रबानी, उसमें एक आयत इस तरह से है कि हमारे रोज की रोटी आज हमें दे।
बिल्कुल। हम्म बिल्कुल। हम्म आज हमें दे।
और शायद हमने इसके पर्सपेक्टिव को गलत समझ लिया है।
बिल्कुल, हमने जिस्मानी रोटी के साथ उसको तशबीह दे दी है।
हमने सिर्फ इसको जिस्मानी रोटी तक महदूद कर रखा है कि खुदा हमारी रोज की रोज रोटी दे, देता जाए और हमारा गुजारा चलता जाए, जबकि बात उस रोटी की नहीं हो रही, बात इस रोटी की हो रही है जो खुदा का इलाही कलाम है।
हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म, बिल्कुल।
और ये कलाम हर रोज हमारे लिए फ्रेश मना की तरह हमें खुदा के हुजूर से मिलता है।
यस। बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल, और ये सीखने की बात है क्योंकि मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है कि वो कहते हैं जी बस रोज़ ही रोटी कमा ली दी है, बस यही है। तो रोज़ की रोटी का मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि जिस्मानी रोटी, बल्कि रोज़ की रोटी का मतलब है रूहानी ग़िज़ा, रूहानी रोटी, खुदा का कलाम मुक़द्दस।
यस, कलाम खुदा। यस,
ये जो है ये रूहानी रोटी है, इसलिए इस पर गौर करें, ज़रूर सुनें और दूसरों को भी इसके बारे में बताएं, क्योंकि जो हमारी रूहानी रोटी है वो कौन सी है।
एग्जैक्टली, यस।
जी।
नंबर दो, गफलत। इफिसियों की कलीसिया को पौलुस रसूल का खत और पांचवें बाब की चौदहवीं आयत को पढ़िएगा।
जी।
ये दूसरी वजह है कि दिल बंद हुए पड़े हैं और कोई खोलने के लिए तैयार नहीं।
जी, खुदा के कलाम में लिखा है, इसलिए वो फरमाता है, ऐ सोने वाले जाग और मुर्दों में से जी उठ, तो मसीह का नूर तुझ पर चमकेगा।
अब ये उन लोगों के लिए पैगाम है जो गाफिल हो चुके हैं, जिनकी नींद ही पूरी नहीं होती।
हम्म, बिल्कुल। हम्म, बिल्कुल।
ऐसे लोग जो रूहानी तौर पर भी सो रहे हैं और जिस्मानी तौर पर भी वो गनूदगी का शिकार।
हम्म,
बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा कि वो चर्च में आते इबादत करने के लिए और जब तक वर्शिप हो रही होती है बड़े एक्टिव होते हैं, और जो ही कलाम का हिस्सा आता है उन्हें नींद आना शुरू हो जाती है।
बिल्कुल। हम्म, बड़े एक्टिव हैं। हम्म, बिल्कुल ऐसे।
इसका मतलब है कि ये वो लोग हैं जिन्हें कलाम से दिलचस्पी नहीं है, जिनके दिल अभी तक मुनव्वर नहीं हुए।
बिल्कुल। बिल्कुल, वो रस्मन आते हैं चर्च में।
यस, और वो सिर्फ शायद वो हमदो सिताइश के गीत तो सुनने के लिए आते हैं, वो शायद अपनी ऑफरिंग तो देने के लिए आते हैं, लेकिन जो ही कलाम का हिस्सा आता है इबलीस उन्हें सुला देता है, थपकियां देता है कि तुम सो जाओ ताकि कहीं कलाम तुम्हारे अंदर ना उतर जाए और जड़ ना पकड़े, क्योंकि लिखा ईमान सुनने से पैदा होता है और सुनना मसीह के कलाम से।
हम्म। हम्म, बिल्कुल बिल्कुल। हम्म, सुनाता है, बिल्कुल। बिल्कुल। ना उतर जाए। बिल्कुल। मसीह के कलाम से, बिल्कुल ऐसे ही है।
इससे हमारा ईमान भी डिस्टर्ब होता है। सो हमें इस गफलत से बाहर आना है, हमें बेदार रहना है ताकि हम खुदावंद यीशु मसीह को अपने दिल में आने का मौका दें।
हम्म।
उसके बाद तीसरी वजह है बेईमानी।
हम्म।
रोमियो के नाम का खत, उसका ग्यारहवां बाब और उन्नीसवीं और बीसवीं दो याद को जब हम पढ़ते हैं तो वहां पर लिखा है कि बनी इसराइल का दिल जो है वो सख्त हो गया है और सख्त होने के बायस अभी तक वो उस ईमान का हिस्सा नहीं बन पाए जिसका मसीही हिस्सा है।
हम्म, बिल्कुल।
अब वो बेईमानी जो है उसने उन्हें सख्त कर रखा है और उस बेईमानी के बायस वो ऐसा नहीं कर पा रहे।
बिल्कुल।
अब हमें बतौर मसीही, अगर हम ये दावा करते हैं कि हम मसीही हैं, तो फिर हमें अपने ईमान को कायम रखना बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल। और आसिफ भाई देखिए, खुदा के कलाम में जब यीशु मसीह ने तमसील में बताया, सिखाया, कि सख्त ज़मीन पर जब बीज कलाम का बोया जाता है तो वो फिर फलदार नहीं होता, क्योंकि सख्त ज़मीन के सबब से वो फिर जड़ नहीं पकड़ता, और वो जड़ तो पकड़ता है मगर ऐसी जड़ जो कि इतनी मजबूत नहीं होती वो
यस यस और हमारे दिलों की सख्ती हमारे अंदर बेतकादी पैदा करती है।
बिल्कुल ऐसी,
जब हमारे दिलों की ज़मीन सख्त हो जाती है तो बेतकादी और बेईमानी जन्म लेती है, और फिर उसका नतीजा ये निकलता है कि हम ना तो अपनी बरकत को पा सकते हैं, ना अपनी शिफा और ना अपने मुआजिज़े को कभी ज़िंदगी भर देखते।
बिल्कुल ऐसे ही है। हम्म। बिल्कुल।
मुझे वो वाक़या याद है जब यीशु मसीह के शागिर्दों के पास एक बच्चे को लाया गया और कहा गया कि इस बच्चे के लिए दुआ की जाए ताकि ये बच्चा ठीक हो जाए, और यीशु मसीह के शागिर्दों ने बहुत कोशिश की लेकिन उस बच्चे में से बदरूह नहीं निकली।
हम्म।
और उसका बाप फिर लेकर उस बच्चे को यीशु के पास आया और कहने लगा, उस्ताद तू कुछ कर।
हम्म। हम्म।
तो यीशु ने कहा, ए कम एतकादो, मैं कब तक तुम्हारे साथ रहूंगा और कब तक तुम्हारी बर्दाश्त करूंगा, इसको मेरे पास लेके आओ।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल ऐसे।
अब होता यह है कि दर हकीकत लोगों की जिंदगी में काम क्यों नहीं हो रहा होता?
हम्म।
बेतकादी, बेईमानी और वसवसों ने इस कदर अपना वो एक प्लेटफॉर्म बनाया होता है उसके अंदर कि वो उसके अंदर ईमान के आने की कोई गुंजाइश नहीं होती, उम्मीद के लिए कोई गुंजाइश नहीं होती, कलाम के लिए कोई गुंजाइश नहीं होती, और लोगों की वो सख्ती जो है वो खुदा को कभी भी मौका नहीं देती कि खुदा उनके लिए काम कर सके।
बिल्कुल। डेरा जमाया था। हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल। और खुदा के कलाम में भी लिखा हुआ है कि ईमान लाने वालों के दरमियान मुआजिज़े होंगे।
मुआजिज़े होते हैं, यस
तो जब हमारा ईमान, हमारा इतक़ाद ही कमज़ोर होगा और मुकम्मल नहीं होगा तो फिर कैसे हम अपने मुआजिज़े को रिसीव कर लेते हैं।
एग्जैक्टली, यस
और बहुत सारे लोग आते हैं, चर्च में आते हैं और आ, हर संडे को, हर मंडे को, आ, हर मीटिंग में वो खड़े होते हैं दुआ के लिए। तो इसके पीछे रीज़न ये होती है कि वो अपनी सख्त दिली को ख़त्म नहीं करते और उनका ईमान, उनका भरोसा, अच्छा दुआ करावांगे शफा मिलदी है, पता नहीं नहीं मिलदी, यानी कि डावाडोल रहते हैं, तो इस वजह से फिर वो शफा भी नहीं ले पाते।
नहीं करते। हम्म जी बिल्कुल। और चौथी जो वजह है दिल के बंद होने की वो है सरकशी।
हम्म।
और जब हम ज़बूर नंबर 78 पढ़ते हैं, अठहत्तर ज़बूर और उसकी आठवीं आयत अगर आप मेरे लिए पढ़ें तो यहाँ पर ये चौथी वजह मौजूद है कि क्यों ऐसा होता है।
जी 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 खुदावंद के कलाम में लिखा हुआ है, सरकश और बागी नस्ल ना बने, ऐसी नस्ल जिसने अपना दिल दुरुस्त ना किया और जिसकी रूह खुदा के हुजूर वफादार ना रही।
हाँ जी, अब ये जिक्र हुआ है कि ऐसी नस्ल ना बने जो सरकश और बागी है, और जो सरकश होता है उसका दिल दुरुस्त नहीं होता, और जब दिल दुरुस्त नहीं होता तो इसका मतलब है कि that man और वुमेन is wayward, वो सरकश है, वो बागी है।
हम्म। हम्म, बिल्कुल। हम्म।
और जो खुदा का बागी होता है उसके उसके लिए लिखा है कि सरकश शख्स ऐसी ज़मीन की मानिंद है जिस पर मी नहीं बरसता।
ओ।
जिस पर बारिश नहीं होती, और जिस पर बारिश नहीं होती वो लानत ज़दा ज़मीन होती है, और ऐसे शख्स को खुदा पसंद नहीं करता।
हम्म।
अब फिर मैं वापस उसी बात पे आऊंगा कि बादशाहों का बादशाह दिल के दरवाजे पर खड़ा है और दस्तक दे रहा है, और दिल दुरुस्त नहीं है, क्योंकि दिल में जहालत है, दिल में गफलत है, दिल में बेईमानी और सरकशी मौजूद है, जिसकी वजह से दरवाज़ा खुल नहीं रहा।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
और आखिर पर मैं एक इस तरह से इसको वाइंड अप करूंगा कि एक मुसव्वर था और उसने बहुत खूबसूरत पोर्ट्रेट बनाया।
बिल्कुल।
पोर्ट्रेट बनाने के बाद वो उसको क्रिश्चियन लीडरशिप के पास लेकर गया, और जब क्रिश्चियन लीडरशिप ने उस पोर्ट्रेट पर नज़र की तो उस पोर्ट्रेट में इस तरह से दिखाया गया कि एक दरवाज़ा है और उस दरवाजे के बाहर एक शख्स खड़ा दस्तक दे रहा है।
हम्म।
और उस मसीही लीडरशिप ने उस मुसव्वर से पूछा कि आपने ये बहुत खूबसूरत पोर्ट्रेट बनाया है, लेकिन इसमें एक खामी मौजूद है।
हम्म। हम्म।
तो मुसव्वर ने कहा जी मैं ज़रूर सुनना चाहूँगा ताकि मेरी करेक्शन हो जाए। तो उन्होंने कहा वेल आपने बहुत प्यारा पोर्ट्रेट बनाया है, we appreciate you, but the thing is कि इस पोर्ट्रेट के अंदर जो आपने दरवाज़ा बनाया है उसके ऊपर हैंडल नहीं है। तो वो मुस्कुराया मुसव्वर, और मुस्कुराने के बाद कहने लगा सर ये इनफैक्ट किसी घर का दरवाज़ा नहीं बल्कि दिल का दरवाज़ा है, और खटखटाने वाला खुदा आप है, और जो हैंडल है वो दरवाजे, दिल के दरवाजे के बाहर नहीं बल्कि अंदर होता है।
हम्म। हम्म। चिटखनी जो है। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
और अब वो शख्स जो अंदर मौजूद है वो इसको खोलेगा तो फिर ही अंदर आएगा, क्योंकि जो शख्स बाहर खड़ा वो इजाज़त मांग रहा है।
फिर वो अंदर जाए।
तो आज वो हमारा मुंतज़िर है, आज वो हमें वक्त दे रहा है कि हम उसके लिए दरवाज़ा खोलें और उसको दिल में आने दें ताकि वो हमारे साथ रिफाकत कर सके।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल।
अगर आज हम उसको इनवाइट नहीं करेंगे, अगर आज मौका नहीं देंगे, तो फिर एक वक्त वो आने वाला है जिसका ताल्लुक अब्दियत की सुबह के साथ है, जिसमें लोग नॉक करेंगे, लोग दस्तक देंगे और फिर वो दरवाज़ा नहीं खोलेगा।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल।
सो ये दो तरह की दस्तक है।
बिल्कुल। बिल्कुल, बहुत अच्छा था आज का कलाम और हमने बहुत बरकत पाई आज के कलाम के वसीला से। अभी क्योंकि दुआ का टाइम है, हम दुआ करेंगे। वो लोग जिन्होंने अभी तक तौबा नहीं की, जो अभी तक गफलत में ज़िंदगी को गुजार रहे हैं, आइए अपने सरों को झुकाएं, खुदा के बंदा के साथ मिलकर हम दुआ करेंगे और अपनी दरख्वास्तें आप अपने दिल में रखें और खुदा को मौका दें।
हमारे प्यारे आसमानी बाप, हम तुझे जलाल देते हैं कि हम तेरे लोग और तेरी चरागाह की भेड़ें हैं, और शुक्रगुजारी करते तेरी मोहब्बत और तेरे फजल के लिए, ख़ास तौर पर इस बात के लिए खुदावंद कि तूने हमारे लिए नजात का खूबसूरत मंसूबा रखा हुआ है ताकि हम उसका हिस्सा बन जाएं। और यकीनन तू हमें नजात देकर खुदावंद अब्दियत में शामिल करना चाहता है।
आमीन।
इस वक्त यीशु मसीह के नाम से हम मिन्नत करते हैं, वो कलाम जो सुनाया गया है, जो सिखाया गया है, यीशु मसीह के नाम से ज़िंदगियों में ठहरे और ज़िंदगियां सौ का सौ गुना फल लाएँ। और यीशु मसीह के नाम से इस वक्त वो हमारे बहन भाई जो हमें इस प्रोग्राम की वसातत से देख रहे हैं, यीशु मसीह के नाम से मैं मिन्नत करता हूँ, कि तू इन पर अपने पाक हाथ को बढ़ा और हर तरह की बीमारियां, तपतपालियां यीशु मसीह के नाम से चली जाएं और खुदावंद ये ज़िंदगियां पूरे तौर पर बहाल हों, सेहत तंदुरुस्ती पाएं और तेरा पाक नाम कसरत के साथ इज्जत और जलाल पाए। और वो बहन भाई जिनकी ज़िंदगियों में अभी तक तौबा की नौबत नहीं आई, खुदावंद उन्हें फजल बख्श कि वो तौबा करें और हमेशा की ज़िंदगी पाएं और तू जलाल पाए।
आमीन,
मसीह के पाक और फ़तेहमंद नाम से मांगते हैं, आमीन।
आमीन। गॉड ब्लेस यू। आप देख रहे हैं Morning Star और इस प्रोग्राम को आप देखते रहें, दूसरों के साथ शेयर भी करें, अ, क्योंकि खुदा का कलाम है जो हर सुबह हम देखते हैं और सुनते हैं और उस पर अमल करते हैं। और खुदावंद आप सबको आज के कलाम के वसीला से बहुत बरकत दे। आमीन।